नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम। आज एक ऐसा अजीब प्रश्न है कि सुनकर के आपको अच्छा भी लगेगा, थोड़ी हंसी भी आएगी। हर सास ससुर को एक जिज्ञासा होती है कि हमारी बहू कैसी होगी। ऐसे में एक प्रश्न है एक माता जी का, भावना भावेश्वर का। कहती हैं कि जन्म कुंडली में बहू का सुख कैसे पता करें, बहू के सुख के ऊपर वीडियो जरूर बनाना। तो मैं ये कहूँगा अपने दर्शकों को कि प्रश्न तो बचकाना लगता है, लेकिन आने वाले कल में कोई ऐसा शायद बाकी हो जिसको बहू की अभिलाषा ना हो, जिसको बहू अच्छी मिले ऐसी आशा ना हो। तो हम कैसे जाने कि बहू कैसे देखा जाता है, बहू कैसी होगी? आइए छोटे से वीडियो में हम आपको बताएंगे और ध्यानपूर्वक समझेंगे तो पाएंगे कि सच है। ठीक है, जन्म कुंडली में पुत्र का घर कहां से देखा जाता है, पहला प्रश्न मैं बताऊंगा। पुत्र का घर, ज्योतिष कहता है पुत्र का विचार पंचम घर से किया जाता है। एक, दो, तीन, चार, पांच। पंचम भाव यदि पुत्र का घर है तो ठीक पंचम से सप्तम भाव पुत्र की पत्नी का घर है। पंचम भाव में जो बृहस्पति की स्थिति है, द्वितीय भाव में जो बृहस्पति की स्थिति है, नवम, दशम और ग्यारहवें भाव में जो बृहस्पति की स्थिति है, वो बहू का कारक भी है। बहू को धन लक्ष्मी, गृह लक्ष्मी कहा जाता है और बृहस्पति का विचार धन के लिए किया जाता है। इसलिए जिस व्यक्ति की जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति बढ़िया होगा, उस व्यक्ति को, उस खास जातक या जातिका को बहू का सुख बढ़िया मिलेगा। अब बहू का सुख घटिया कब मिलेगा, बढ़िया कब मिलेगा, इसे थोड़ा सा विवेचन करते हैं। यदि आप लोगों को ये टॉपिक अच्छा लगेगा तो मुझे बताइएगा, मैं इसको बढ़ाऊंगा आगे। ठीक है, जन्म कुंडली में जो आपका पंचम स्थान है आपके पुत्र का, ठीक उससे आपके लग्न से ग्यारहवां स्थान आपकी बहू का होता है। बारह, छह, आठ ये दुख स्थान है। बहू का सुख कब नहीं मिलता? यदि बारहवीं घर का स्वामी ग्यारहवीं घर के साथ युति करे तब बहू का सुख नहीं मिलता।
बारहवें घर का स्वामी और ग्यारहवें घर का स्वामी कहीं भी बैठा हो, सुख नहीं मिलेगा। दूसरी पॉइंट, दूसरा पॉइंट देखिए, छठे घर का स्वामी और ग्यारहवें घर का स्वामी एक जगह बैठा हो या फिर दृष्टि डाल रहा हो, जैसे यहाँ से यहाँ को बृहस्पति को शुक्र देखते हो तो बहू अच्छी नहीं मिलेगी। चलिए, ये छठे भाव के कारण मैंने बताया, शुक्र का नाम लिया, हालाँकि शुक्र से मतलब नहीं कोई। तीसरी बात, आठवें भाव के स्वामी से ग्यारहवें भाव के स्वामी की स्थिति बने तब भी बहू का सुख नहीं होता। ग्यारहवें घर में बृहस्पति के शत्रु ग्रह बैठे हों तो भी बहू से सुख नहीं मिलता। ठीक है, अब लड़ाकी बहू कब आती है, बहू लड़ाके स्वभाव की कब होती है, कैसे होती है, यहां विचार दें देखना। बारहवें घर से और ग्यारहवें घर की युति होगी तो बहू लड़ाकी होगी, मुंहफट होगी। छठे घर से बारह ग्यारहवें घर की युति होगी तो बहू रोगिणी होगी। आठवें घर से और ग्यारहवें घर से युति होगी, दृष्टि युति होगी तो बहू तलाक भी दे देती है। ठीक है, और लड़ाके भाव का बता देते आपको। तीसरा घर आपके जन्म कुंडली में ये त्रिषडाय में से आता है। तीसरे घर का स्वामी ग्यारहवें घर का स्वामी कहीं युति करता हो तब भी आपकी बहू लड़ाकी होगी। बहुत विचार करके देखिएगा और अगर व्यवहार में आपको मिलता है तब मुझे कमेंट करिएगा। जिसकी बहू होगी वही करे कमेंट। वैसे तो कलयुग में प्रायः संस्कारहीन बहुएं आ रही हैं, संस्कारहीन धन की लोलुपता के वजह से व्यक्ति में और ज्यादा नुकसान होने लगता है। तो बहू के सुख का विचार पंचम घर से ठीक ग्यारहवें घर यानी पंचम से ठीक सातवें घर से किया जाता है। ये था प्रश्न कि बहू का विचार कैसे करे, बहू सुख देगी या नहीं देगी। अब बहू सुख देगी या नहीं देगी उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। यदि ग्यारहवें घर का स्वामी लग्न में बैठा होगा तो बहू सुख देगी ऐसे सास ससुर को। ग्यारहवें घर का स्वामी चतुर्थ घर में होगा जन्म कुंडली में तो बहू सास की नहीं बनेगी। लेकिन ग्यारहवें घर का स्वामी अगर पांचवें घर में बैठा होगा तो बहू की और सास की बनेगी, बहू अपनी सास की सेवा करेगी।
ग्यारहवें घर का स्वामी और सातवें घर का स्वामी यदि एक साथ बैठे होंगे तो भी बहू सेवा करेगी। ग्यारहवें घर का स्वामी और ठीक नाइन्थ हाउस का स्वामी यदि एक जगह दृष्टि या योग बनाते होंगे तब भी बहू सेवा करने वाली होगी, प्रेम भाव वाली होगी। ठीक है, अब ये सारी अवस्थाएं मैंने आपको शॉर्ट में बताई हैं। अब अपनी कुंडली में देखिए, यदि आप बहू वाले हैं तो क्या ऐसे कुछ तथ्य मिलते हैं? यदि मिलते हैं तो हमें जरूर कमेंट करके बताइएगा, फिर हम आपको और आगे इसका विश्लेषण देंगे। नवांश चक्र में भी अभी हमें आपको वीडियो देना है, नवांश की चर्चा भी करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही विचार दे करके हम पुनः चर्चा करेंगे। यदि आपके मन में भी कोई जिज्ञासा है तो अपनी जिज्ञासा प्रश्नों से माध्यम लेकर कर सकते हैं। हम आपके प्रश्न का उत्तर देने का भरसक प्रयत्न करेंगे। विदा लेते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।